आज मैं आपको बताऊंगा fading Puppy Syndrome के बारे में। ये बहुत ही क्रिटिकल इशू है और मोस्टली जितने भी ब्रीडर्स हैं या Pet Parents हैं जिनके घर में बच्चे होते हैं, माँ जो मदर dog होती है जब पपीज़ को डिलीवर करते हैं तो वेल्पिंग के समय, वेल्पिंग के बाद तीन से चार हफ्ते काफ़ी क्रूशियल होते हैं पपीज़ की लाइफ के लिए। कैसे हम उनको बचाएं, क्योंकि ये बीमारी काफ़ी क्रिटिकल है और इसके बारे में काफ़ी इन्फॉर्मेशन नहीं है सोशल मीडिया पे, यूट्यूब पे, इसलिए आपको ये जानना ज़रूरी है। और कैसे आप बेस्ट केयर कर सकते हैं अपने न्यू बॉर्न पपीज़ का कि उनकी डेथ रेट को हम कम कम कर सकें और उनके सर्वाइवल को हम बढ़ाएं। तो चलिए शुरू करते हैं।
Welcome friends, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel dog and vet में। मैं Dr Mishra. अगर अभी भी आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया तो प्लीज़ subscribe करें, बेल आइकन को हिट जरूर करें जिससे आपको फ्यूचर नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। तो चलिए शुरू करते हैं।
Fading Puppy Syndrome का मतलब आप नाम से ही जान रहे हो कि पपी जो है काफ़ी ज़्यादा फेंट होने लगता है और वो काफ़ी वीक हो जाता है, सांस नहीं ले पाता है, बॉडी पूरी अकड़ जाती है और फिर सडनली उसकी डेथ हो जाती है। तो इसे कहते हैं fading puppy syndrome. Fading puppy syndrome जो है वो बेसिकली एक ऐसी मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है जिसको हम कह सकते हैं कि अगर हम इसके बारे में बेसिक इन्फॉर्मेशन रखते हैं तो हम अपने पपीज़ की सर्वाइवल चांसेस को बढ़ा सकते हैं। तीन सबसे इंपॉर्टेंट वाइटल रीजंस होते हैं fading Puppy Syndrome के लिए। नंबर वन है आपका हाइपोग्लाइसीमिया। मतलब हाइपोग्लाइसीमिया को हम आम भाषा में बोलें तो ग्लूकोज की कमी। बॉडी में जब ग्लूकोज की कमी होती है तो इंटेस्टाइन का जो मूवमेंट है जिसे कहते हैं पेरिस्टालसिस, वो ख़त्म हो जाता है, स्टेसिस हो जाती है। जब जब इंटेस्टाइन मूव नहीं करेंगी तो कुछ भी खाना जो है वो बॉडी में एडजस्ट अब्जॉर्ब नहीं होगा, एसिमुलेट नहीं होगा और उस कारण से जो है वो बॉडी में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी होने लगेगी। हाइपोग्लाइसीमिया तभी होगा पपीज़ को जब पपीज़ जो है वो प्रॉपर मिल्क नहीं ले रहे हो। मिल्क फीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। डिलीवरी के जब पपी पैदा होता है तो फर्स्ट एट आवर्स के बीच में मदर मिल्क बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मदर मिल्क से कोलेस्ट्रॉल मिलता है और ये एक पैसिव इम्यूनिटी इम्यूनिटी देता है इन्फेक्शन से लड़ने के लिए। और मैटरनल एंटीबॉडीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट होती हैं, इसलिए first eight hours are very critical. और चाहे मदर को मिल्क कम ही आए बट एटलीस्ट कुछ मिल्क सकिंग पपीज़ को कराना ज़रूरी है। तो मेक it sure कि आपको मदर मिल्क फीडिंग जो है वो पपीज़ को रेगुलर कराइए। हर दो दो घंटे पे मिल्क फीडिंग ज़रूरी है। स्टार्टिंग के एक हफ्ते तो काफ़ी क्रिटिकली आपको वॉच करना है कि हाँ हर एक पपी जो है वो प्रॉपर मिल्क फीड कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ओके, ज़्यादा मिल्क अगर फीड कर ले रहा है तो आपको उससे पता चलेगा कि उसके उसके मजल्स के आसपास जो है, लिप्स के आसपास जो है वो दूध लगा रहेगा, तो समझ जाओ कि वो काफ़ी ज़्यादा पी लिया है, हटाइए उसको, ठीक है। सेकंड जो वाइटल सिम्टम है जो कि आपको दिखेगा कि ओवरफीड हो गया कि नहीं हो गया, उसका पेट फूल जाएगा काफ़ी।
थर्ड वाइटल सिम्टम है कि वो लूज मोशन करने लगेगा। ओके, तो लूज मोशन करने लगेगा, समझ आओ कि ज़्यादा मिल्क फीडिंग कर लिया इसलिए लूज मोशन हो रहा है। तो मिल्क फीडिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। मिल्क ही सबसे इंस्टेंट सोर्स ऑफ एनर्जी है, उसको लैक्टोज मिल जाता है जिससे कि एनर्जी मिलती है, तो ग्लूकोज की कमी नहीं होगी। क्योंकि जब पपी पैदा होता है तो हमें और कुछ देना ही नहीं, केवल मिल्क फीडिंग कराना है। ओके, मान लीजिए मदर मिल्क नहीं दे रही है डिलीवरी के बाद, तब भी आप कोशिश कीजिए कि उसको जो है फर्स्ट एट आवर्स में जितने पपीज़ हैं सबको कुछ ना कुछ पाँच एम एल दस एम एल कुछ मिल्क जरूर मिल जाए। तो try to make it sure कि कुछ मिल्क मिल जा रहा है। मिल्क मिल जाने के बाद फिर जो है अगर मान लो प्रॉपर मिल्क नहीं आ रहा है तो उसके लिए मिल्क इंड्यूसिंग एजेंट भी आते हैं। जैसे नंबर वन है आपका पेरिनॉर्म की टैबलेट आती है, पेरिनॉर्म की टैबलेट आप ले लीजिए और उसके बाद फिर उसको जो है फाइव एम जी टैबलेट आती है, आप मदर को दे दीजिए, ठीक है, सुबह शाम खिलाते रहो तो ये गैलेक्टोगॉग की तरह काम करेगा, लैक्टोजेनिक प्रिकॉशन बनाएगा, तो मिल्क का सिक्रेशन होगा। ओके, सो आप इसको देख सकते हैं। इसके साथ अगर हम और नेचुरल हर्बल गैलेक्टोगॉग या फिर लैक्टोजेनिक एजेंट हम यूज़ करें, जैसे कि सतावर हो गया, सतावर आप ले लो, उसको पीस के दूध में मिला के आप उसको पाँच से दस ग्राम आप जो है वो एक लीटर दूध में मिला दीजिए और मदर को फीडिंग कराइए रोटी में मिक्स करके या ब्रेड में मिक्स करके, जैसे भी खाए वो। इससे क्या होगा कि नेचुरल प्रिकर्सर है, नेचुरल जो है वो मिल्क का सिक्रेशन होगा। कैल्शियम सप्लीमेंटेशन आप मदर को देते रहें जिससे कि प्रॉपर मिल्क निकलता रहे। ओके, इसके अलावा एक टैबलेट आता है लैक्टोपेट के नाम से, आ, वो भी आप ले सकते हैं और अगर आपको चाहिए तो मैं भी आपको प्रोवाइड करा सकता हूँ। So Lactopet is also very good medicine जो कि आपको मिल जाएगी, आप खिला सकते हैं, पेट के लिए बना हुआ है। ये मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मिल्क प्रॉपर अगर मदर को मिलता रहेगा तो मिल्क से जो है पपीज़ को मिल्क मिलेगा और मिल्क मिलेगा तो ग्लूकोज की कमी नहीं होगी, तो हाइपोग्लाइसीमिया जो नंबर वन रीज़न है fading Puppy Syndrome का वो मिनिमाइज हो जाएगा। सेकंड जो सबसे वाइटल इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है टेम्परेचर, हाइपोथर्मिया। हाइपरथर्मिया काफ़ी कम होता है पपीज़ में, हाइपोथर्मिया ज़्यादा होता है, मतलब टेम्परेचर की कमी हो जाती है। फिजियोलॉजी के हिसाब से अगर हम बताएं आपको कि अगर पपीज़ का टेम्परेचर, जो बच्चे पैदा हुए हैं उनका टेम्परेचर अगर 97, 98 आ जा रहा है या उससे नीचे जा रहा है तो तुरंत वो उनकी बॉडी पूरी अकड़ जाएगी। तो नंबर वन जो रीज़न है कि जब पपी पूरी तरह से अकड़ जाते हैं वो होता है हाइपोथर्मिया। इसलिए आपको जो है हर तीन तीन घंटे पे आपको डिजिटल थर्मामीटर ले लीजिए, रेक्टम में जहाँ से एनस है, जहाँ से पॉटी निकलती है वहाँ पे उसको डाल के और उसके मस्कुलेचर पे टच करके रखिए और आप उसकी रीडिंग को रिकॉर्ड कीजिए। हर दो दो तीन तीन घंटे पे आपको रिकॉर्ड करना है, टेम्परेचर बहुत ही ज़रूरी है। जैसे ही आपको लगता है कि 98, 99 से नीचे गया, आप तुरंत अलर्ट हो जाइए कि आपको टेम्परेचर बॉडी का बढ़ाना है। ओके, हंड्रेड वाइटल मार्क है कि आप hundred, ninety nine point five plus hundred, hundred one, hundred five तक जो है आपका वन जीरो हंड्रेड पॉइंट फाइव तक अगर रहता है तो नाइन्टी नाइन पॉइंट फाइव से हंड्रेड पॉइंट फाइव फाइव तक ये टेम्परेचर मेंटेन रखना है आपको। हंड्रेड ऑन एन एवरेज मान के चलिए कि हंड्रेड के आसपास है तो टेम्परेचर नॉर्मल है, तब कोई डरने की बात नहीं है, तो हाइपोथर्मिया नहीं होगा। ओके, बट अगर वो 99 से नीचे जा रहा है, 98 पे पहुंच जा रहा है, 97 पे पहुंच जा रहा है, तो बहुत क्रिटिकल है। आपको तुरंत कुछ एक्सटर्नल सप्लीमेंटेशन करना है, जैसे लाइट्स का यूज़ करना है, तीन से चार फीट पे आप लाइट लगा दो और जैसे कि उनके बॉडी पे टेम्परेचर उसका बढ़ जाए। इसके साथ साथ आप कंबल में या फिर पेपर रोल बना के उसको एक चादर बिछा बना दीजिए पेपर का, उसमें सभी पपीज़ को रख दीजिए और हर पपीज़ एक दूसरे के ऊपर कडल करें, जिससे कि एक दूसरे की बॉडी का टेम्परेचर जो है दूसरे पे जाए, तो इससे भी टेम्परेचर मेंटेन हो जाता है। तो ये आप ध्यान रखिए, ये बहुत ही ज़रूरी है। तो temperature management is vital, very important, जिससे कि हाइपोथर्मिया नहीं होगा। ओके, एक बार अगर बॉडी का टेम्परेचर डाउन हुआ तो वो मिल्क नहीं सक करेंगे और बॉडी का जो जो इंटेस्टाइन होती है उसकी पेरिस्टालसिस रुक जाएगी, मूवमेंट रुक जाएगा, खाना कुछ भी पचेगा नहीं। ओके, खाना पचेगा नहीं तो फिर तुरंत जो है वो डेथ होने लगती है। तो इसलिए आपको टेम्परेचर मैनेजमेंट करना है, ग्लूकोज हमेशा मेंटेन रखिए। मान लीजिए मिल्क नहीं आ रहा है तो आप ग्लूकोज, ग्लूकॉन डी आता है, वो भी आप थोड़ा थोड़ा लेके उसको चटा सकते हैं एक ही दो दो घंटे पे, ठीक है। बहुत ही अगर पपीज़ काफ़ी क्रिटिकल हो गया है, बिल्कुल बॉडी मूवमेंट नहीं हो रहा है उसका, आपको लग गया कि इसको लगता है इसको हाइपोथर्मिया और हाइपोग्लाइसीमिया हो गया है, तुरंत आप डॉक्टर को बुलाइए, डी फाइव का ड्रिप लगवा लीजिए पंद्रह से बीस तीस M L depending on body weight. Okay, तो बीस तीस एम एल पचास एम एल तक मैक्सिमम आप लगा सकते हैं पपीज़ को। अगर बहुत ही ज़्यादा क्रिटिकल कंडीशन है तो फिफ्टी एम एल तक आप डी फाइव जरूर लगा दीजिए। इससे क्या होगा कि जो है उसको तुरंत इंस्टेंट ग्लूकोज मिल जाएगा, तो हाइपोग्लाइसीमिया से हम बच सकते हैं। थर्ड इंपॉर्टेंट रीजन है जिसे कहते हैं डिहाइड्रेशन, पानी की कमी। जब पपी पैदा होता है तो पैदा होने के इमीडिएटली जो है बॉडी का जो है जो वाटर हाइड्रेशन है वो कम होने लगता है, सडन ड्रॉप होता है। इसलिए हमें जो है उसको मेंटेन करने के लिए सबसे अच्छा तरीका है कि हम मिल्क फीडिंग कराइए। Mother milk is very important source और उससे उसको न्यूट्रिशन भी मिलेगी, पैसिव इम्यूनिटी भी मिलेगी और वाटर भी इंटेक हो जाएगा, जिसके कारण से जो है वो उसको हाइड्रेशन रहेगा। ओके, मदर मिल्क के अलावा कुछ भी नहीं देना है, एक्सटर्नल सप्लीमेंटेशन कुछ नहीं करना है। तभी करना है जब आपको लग रहा है कि मदर का मिल्क प्रॉपर नहीं आ रहा है, सफिशिएंट नहीं आ रहा है, हर पपीज़ के लिए नहीं आ रहा है, तब आपको एक्सटर्नल मिल्क सप्लीमेंटेशन करना है। Okay, so that is important, ये जरूर ध्यान में रखिए। इसके अलावा जो fading Puppy Syndrome में जो मोर्टेलिटी होती है पपीज़ की, उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट रीजन है वॉर्म का इन्फेस्टेशन। नंबर वन जो डेमोडेक्स इन्फेक्शन होता है, जो डेमोडेक्स कैनिस है, जो माइट होती है जो स्किन पे होती है मदर के, वो जेनेटिकली ट्रांसफ़र होते हैं जैसे पपी पैदा होता है। इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि मदर की डिवॉर्मिंग करना और जैसे ही पपी पैदा हो उसी दिन मदर को नहलाना है अच्छी तरह से। प्रॉपर नहला देंगे तो जो इन्फेक्शन है जो मदर से पपीज़ में जाता है वाया स्किन, वो आपको तुरंत मिनिमाइज हो जाएगा। डिवॉर्मिंग भी आपको कराना है मदर की फेनबेंडाजोल से, और जब पपी की एज दो हफ्ते की हो जाए तो आपको उसको फेनबेंडाजोल से आपको डिवॉर्मिंग कराना है, ठीक है। फेनबेंडाजोल का लिक्विड डिवॉर्मर आता है, आप उसको ले सकते हैं और उसको आप दे दीजिए, उस हंड्रेड परसेंट सेफ है। कॉक्सीडिया को भी मैनेज करेगा, राउंड वॉर्म, टेप वॉर्म्स को भी मैनेज करेगा और सेफर है। तो आप फेनबेंडाजोल का लिक्विड डिवॉर्मर लेके आप पपीज़ को दो हफ्ते की एज पे आप लगा दीजिए और उसको डिवॉर्म कर दीजिए। मदर को जिस दिन पैदा हो रहा है पपी उसी दिन डिवॉर्मिंग कराना है, उसके लगातार तीन दिन तक डिवॉर्मिंग कराना है फेनबेंडाजोल से। Okay, so that is important. इससे वॉर्म का इन्फेस्टेशन खत्म हो जाएगा, टॉक्सोकारा का इन्फेक्शन खत्म हो जाएगा। इसके साथ साथ जो है बैक्टीरियल इन्फेक्शन अगर है तो वो नहलाने के बाद जो है कंटेमिनेशन जो होता है मदर से बच्चों में वो भी खत्म हो जाएगा। सो वो आप कर सकते हैं, ठीक है। तो इतना बेसिक मैनेजमेंट आपको करना है जिससे कि हम काफ़ी हद तक fading Puppy Syndrome या फिर पोस्ट डिलीवरी जो डेथ होती है उसको हम मिनिमाइज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही वाइटल इन्फॉर्मेशन है, प्लीज़ इसको हमेशा गांठ बना कर रखिए, ध्यान में रखिए और फॉलो कीजिए, आपको डेफिनेटली हेल्प मिलेगी। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मुझे थम्स अप कीजिए कि बहुत अच्छी वीडियो है सर, ऐसी वीडियो बनाते रहिए। और आपका प्यार बहुत ज़रूरी है, तो प्लीज़ अपना प्यार बनाए रखिए, हाँ हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। Thank you so much, नमस्ते एंड टेक केयर।
पेट से संबंधित कोई भी क्वेरीज के लिए आप मुझे डायरेक्टली कॉल कर सकते हैं using Callme4 app, और उसमें मेरी सर्च आईडी है doctor Mishra at the rate C M four. Thank you so much.